Hello friends, welcome to all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए Penny Stock को देखेंगे हम यहाँ पे। मात्र नौ रुपए का ये Penny Stock है, बिल्कुल Ready है भागने के लिए। और बाद में मत कहना कि बताया नहीं, लेकिन बताने से पहले मैं आपको एक बात बता दूं, सबसे पहले कैलकुलेट करो रिस्क कितना है। एंट्री एग्जिट तो बात की बात है, तो सबसे पहले रिस्क मैनेजमेंट इंपॉर्टेंट होता है, आपको पता ही है, क्योंकि अगर आप रेगुलर व्यूअर हो तो आपको पता ही है हमारा मेजर फोकस हमेशा रहता है रिस्क मैनेजमेंट के ऊपर। क्यों रहता है? क्योंकि अगर हम रिस्क मैनेज करके चलते हैं तो हमें डर नहीं लगता Stock Market में उतार चढ़ाव से। तो आप देखिए ये नौ रुपये का Penny Stock, अभी कुछ दिन पहले हमने आपको साउथ इंडियन बैंक की बात करी थी, जो कि आठ सवा आठ रुपए के लेवल से क्या जंप उसने हमको दिया, अमेजिंग मैं कहूंगा। लेकिन अब इस स्टॉक को छोड़ना, टाइम रहते इसको एनालाइज करो, इसको समझो। अब कहोगे स्टॉक कौन सा है, ये देखिए स्टॉक की तरफ चलते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। टेक्निकल एनालिसिस अगर आपको सीखना है तो आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। स्टॉक का नाम है IFCI limited. अब कहोगे यार IFCI limited ये कंपनी एक फाइनेंसिंग कंपनी है और गवर्नमेंट के अंडर आती है। अब जरा मार्केट कैपिटलाइजेशन देखिए। अब आप कहोगे यार ऐसे छोटे छोटे स्टॉक्स कहाँ से ढूंढ के आप लेके आते हो। प्रॉफिट ग्रोथ पिछले तीन साल का बारह परसेंट है। अगर मैं प्रॉफिट रेवेन्यू की तरफ जाऊं तो देखिए आ, ये फाइनेंसिंग की कंपनी है और चार हज़ार करोड़ तक का रेवेन्यू इसने दिखाया है। पिछले कुछ टाइम में, दो सालों में थोड़ा कम मुझे रेवेन्यू देखने को मिल रहा है। प्रॉफिटेबिलिटी की बजाय मुझे पिछले कुछ टाइम में यहाँ पे लॉसेस देखने को मिल रहे हैं। तो लॉन्ग टर्म के लिए मैं कहूंगा मुझे ये स्टॉक अच्छा नहीं लगा, लेकिन ये स्टॉक अभी की रैली में आपको अच्छा खासा मुनाफा कमा के दे सकता है शॉर्ट टर्म के लिए। और जिस तरीके से हमने मैं कहूँगा बात करी थी साउथ इंडियन बैंक की, क्या क्या रन दिया भाई उसने, मज़ेदार रन दिया मैं कहूँगा। और आप खुद देख सकते हो कि साउथ इंडियन बैंक ने जो हमको कमाई करके दी वो तो मज़ेदार थी ही थी। ये देखिए ज़रा, ये स्टॉक हमने 20 फरवरी को ट्रैक किया था कि ये लेवल क्रॉस हो जाए तो मज़ा आ जाएगा। तो आप इसका रिटर्न देख सकते हो। ये देखिए, ये एनबीसीसी तो छोड़िए, ये साउथ इंडियन बैंक पंद्रह परसेंट जब नौ दस की एंट्री है। जरा सोचिए जिसने यहाँ पे एट एटी फाइव की एंट्री करी थी उसका आज की डेट के प्राइस के हिसाब से कहाँ तक गया। साउथ बैंक ऐसे मैं भी ऊपर जा रहा है क्योंकि जब मार्केट गिर रही थी। ये देखिए south blast slowly slowly now getting the right analysis. देखिए जरा, ये 922 के एंट्री वाले लोग हैं। तो अलग-अलग तरीके से आप देखिए कि किस तरीके से अपॉर्चुनिटी है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है एंट्री एग्जिट, क्योंकि आपके कॉन्फिडेंस के ऊपर एग्जीक्यूशन डिपेंड करती है। हम तो बस आपके लिए स्टॉक लेके आते हैं, एग्जीक्यूशन के ऊपर, कॉन्फिडेंस के ऊपर एग्जीक्यूशन मैं क्यों कहता हूं आपको, देखिए चाहे यही स्टॉक क्यों ना हो, अब होता क्या है कि जब आप प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट के साथ चलते हो तो आपको तो डर नहीं लगता, लेकिन उसके बावजूद भी मैं आपको क्यों कहता हूं कि कॉन्फिडेंस के ऊपर एंट्री और एग्जिट और आपके रिस्क मैनेजमेंट डिपेंड करती है, क्योंकि जब तक आप चीज़ों को नए नए टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू जाते हो तो आपको पता नहीं होता चीज़ें। लेकिन आपको मैं कहता हूँ कि धीरे धीरे, एकदम नहीं बढ़ाओ, धीरे धीरे कम से कम क्वांटिटीज के साथ या पेपर पे लिख के आप ट्रेड करो, चाहे इंट्राडे हो, चाहे लॉन्ग टर्म हो, या फिर कम से कम क्वांटिटीज के साथ जाओ। जब तक आपका कॉन्फिडेंस मार्केट में बढ़ नहीं जाता ना, तब तक शेयर मार्केट में मोटा पैसा लगाने की जरूरत ही नहीं है। बिल्कुल ना के बराबर, नेग्लिजिबल कि अगर वो पैसा आपका डूब भी जाए तो भी आपको एक साल दो साल ऐसा कीजिए, क्योंकि ये लर्निंग फेज है। एक बार आपका जो लर्निंग फेज है, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बूस्टअप हो जाए और आपका लर्निंग फेज कंप्लीट हो जाए, फिर आप अपनी क्वांटिटीज को बढ़ाएं। कहीं आप ये सोचें कि आपने मार्केट में अभी Demat account ओपन किया है और आप सोच रहे हो कि नहीं भाई अभी मैं कमाने लग जाऊं, यहाँ पे पाँच परसेंट, दस परसेंट, पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट कमाने लग जाऊं, और या फिर कहीं आप इधर उधर देखते होंगे, वीडियोस देखते होंगे, आंख बंद करके खरीद लो। भाई आंख बंद करके कैसे खरीद ले, हमारी मेहनत की कमाई है, ऐसे कैसे लुटा दें आंख बंद करके। देखिए Stock Market में लॉस बहुत होता है और जो लोग लॉस अक्सर उन लोगों को होता है जो रिस्क को मैनेज करके नहीं चलते। अगर आप रिस्क को मैनेज करके चलोगे तो आपका तो पहले से ही आपको पता है कि आपका मैक्सिमम लॉस कितना हो सकता है और उसके बाद ही आप प्रॉफिट की सोचते हो। तो इस चीज़ को हम इस Stock Market को बिजनेस की तरह लेते हैं और बिजनेस में जो लॉस है आपको पता है कि किस तरह कंडीशन में आपको लॉस हो सकता है और आप उसके लिए अपनी प्लानिंग करके रखते हो कि अगर लॉस होता है तो हमें आगे कैसे बढ़ना है, हम हमारी स्ट्रेटजीज, हमारे अदर प्लान्स क्या होंगे अगर इस तरीके की चीज़ें हमारे अगेंस्ट जाएंगी तो। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। अब ये जो हम नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी की बात करें, पब्लिक सेक्टर की कंपनी है ये IFCI। ये देखिए करंटली BSE NSE पे लिस्टेड है और आप सोच रहे होगे यार इसमें क्या कहते हैं, ये तो बहुत ही छोटा सा शेयर है और ये फाइनेंसिंग कंपनी है इसलिए इसका डेट नहीं देखते, बट ये हमारी रडार में क्यों आया अभी के टाइम पे। जिस तरीके से साउथ इंडियन बैंक हमने देखा था उसी तरीके से मैं स्टॉक को देख पा रहा हूँ। यहाँ पे जो मुझे नंबर्स दिखे ना वो बहुत ही इंपॉर्टेंट, जो मुझे एनालिसिस दिखे ना वो बहुत इंपॉर्टेंट। मतलब ये स्टॉक तीन रुपए के लेवल से आया है। देखिए जब तीन रुपए के लेवल से ये स्टॉक आया है तो पहली रैली थी, पहली करेक्शन, दूसरी रैली, दूसरी करेक्शन, और ये करेक्शन हो रही है मंथली पे रिजॉल्व। अब आप कहोगे यार अगर ये इस नाइन रुपीज से थर्टीन रुपीज तक का भी सफर तय कर देता है तो क्या आपको पता है कि कितना परसेंटेज गेन हो जाएगा? जरा सोचिए, आपको लग रहा होगा यार मात्र चार रुपए कमाए, तो जाइए परसेंटेज वाइज देखिए। अगर मैं करंट के हिसाब से चलूँ यहाँ पे तो यही अपने आप में थर्टी फाइव परसेंट का गेन है। अगर ये थर्टीन रुपीज तक का सफर तय करता है, थर्टी फाइव परसेंट क्या कम होता है? थर्टी फाइव परसेंट एक बैंक जो आपको फिक्स डिपॉजिट पे इंटरेस्ट रेट देता है वो कितना है, सात परसेंट, आठ परसेंट, चलिए मैं दस परसेंट भी मान लूँ, दस परसेंट कोई देता नहीं है वैसे, पर फिर भी अगर एज्यूम कर ले दस परसेंट, उसके बावजूद यहाँ पे कितना है थर्टी सिक्स परसेंट। और ये कुछ दिनों में या कुछ हफ्तों के अंदर इस तरीके का गेन, क्योंकि ये करेक्शन रिजॉल्व हो रही है, इसीलिए हम आपके लिए वीडियो लेके आए हैं। और करेक्शन रिजॉल्यूशन के साथ साथ आप लास्ट टाइम पे देखते थे कैसे रिजॉल्यूशन हुई, देख रहे हो आप, ये मंथली चार्ट है। अभी हम एक, एक पर्टिकुलर टाइम फ्रेम से हम कुछ वो कहूँ, मैं कहूँगा कि हम कुछ एनालिसिस नहीं कर पाएंगे, इसलिए हमको जाना पड़ता है छोटे टाइम फ्रेम पे, समझना पड़ता है कि क्या कुछ हो रहा है। आप पिछली करेक्शन को देख लीजिए, क्या करेक्शन थी ना, मजेदार। आप पिछली करेक्शन को जब आपने देखा तो अब इस करेक्शन को देखिए, ये करेक्शन बिल्कुल सिमिलर वे में जा रही है और आज के वॉल्यूम ने इंप्रेस किया और आज के वॉल्यूम के साथ हमारा स्टॉप लॉस ये रेडी है ऑलरेडी। छोटे टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो इस स्टॉप लॉस को भी आप इंप्रोवाइज कर सकते हो। एंट्री एरिया बिल्कुल तैयार हो रहा है, ये देखिए। अब आपको यार वाह, अब जो हम देख रहे थे ना बुलिश क्रॉस, मैं आपको क्या कहता हूँ बार बार, बुलिश क्रॉस के बाद का पहला करेक्शन, क्या ये बुलिश क्रॉस के बाद का पहला करेक्शन नहीं है? बिल्कुल है जी। सपोर्ट कहाँ पे मिल रहा है, ट्वेंटी एम ए पे, बहुत ही बढ़िया, अगेन हमारे पास गुड अपॉर्चुनिटी। अब आप सोचोगे यार ये स्टॉक कहाँ तक का टारगेट ले, तो जैसे कि हम हमेशा कहते हैं कि टारगेट से पहले अपने गोल को समझो। गोल आपको बताता है कि आप करना क्या चाहते हो। अगर मैं इस स्टॉक में यहाँ पे इस करेक्शन रिजोल्यूशन पे मैंने इस शेयर को इस लेवल पे खरीदा, यानी कि सेवन रुपीज़ के आसपास मैंने इसको मान लो सिक्स पॉइंट समथिंग पे खरीदा, ये मेरा स्टॉप लॉस था और ये इस लेवल तक गया, मतलब पैसा डबल ऑलमोस्ट मैं कहूँगा सेवेंटी एटी परसेंट का गेन इसने मुझे इस रैली में दिया। और आप सोचोगे यार इस अभी की रैली में कितना गेन समझें, तो चलिए देखते हैं, पुराने परसेंटेज को निकालते हैं पहले। इस परसेंटेज की अगर हम बात करें ऑलमोस्ट सिक्स पॉइंट फाइव जीरो से ये गया आपका सेवेंटी परसेंट तक का गेन। आपको यार वाह, ये तो बहुत ही अच्छी बात है। अब आप सोचोगे अभी के हिसाब से अगर सेवेंटी परसेंट देखें तो कहाँ तक जाएगा, तो अभी के हिसाब से सेवेंटी परसेंट का मतलब सोलह, पंद्रह सोलह के रुपीज़ के लेवल पे, लेकिन हमारे पास टू हंड्रेड की लाइन बैठी है भाई यहाँ पे फोर्टीन की रेंज में। तो अगर ये फोर्टीन की रेंज में भी चला जाए तो भी सोचिए कि कितना गेन है आपका। अब टारगेट की मैं बात कर रहा हूँ अभी, देखिए फोर्टीन की गेन में भी ये भी पैंतीस से चालीस परसेंट का गेन है। क्या कम है पैंतीस चालीस परसेंट? नहीं जी, बढ़िया है, ये तो बहुत ही अच्छी बात है, हम तो बुक कर लेंगे इस पर। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा, लेकिन मैं आपको एक बात कहता हूँ कि जो बड़े प्लेयर्स हैं वो दबे पांव एंट्री मारते हैं। अब इस स्टॉक में खास क्या है? आप कहोगे यार ये स्टॉक तो बिल्कुल कोई प्रॉफिट नहीं दिखा रहा, इसमें खास क्या है? खास मैं बताता हूँ स्टॉक में क्या है। ये सरकारी कंपनी है और सरकारी कंपनी में ये जो प्राइवेटाइजेशन का काम चल रहा है ना, ये बड़े प्लेयर्स को अट्रैक्ट कर रहा है उनकी तरफ। और इसमें भी कुछ ऐसा ही मुझे देखने को मिला जून के महीने में, फिर कुछ देखने को मिला दिसंबर के महीने में। भैया किसी ने खूब माल खरीदा और उसके बाद वॉल्यूम बिल्कुल शांत है, तो कभी भी एक और बड़ा वॉल्यूम दिखेगा किसी हफ्ते में तो ये सारे छप्परे फाड़ देगा। लेकिन आपको अपना रिस्क पता है, आपको अपना रिस्क पता है, तो मैं आपको लेके चलता हूँ डेली टाइम फ्रेम पे। और मैं इंतजार कर रहा था जिस वॉल्यूम का, वो मुझे आज देखने को मिल गया, ये देखिए। और अगर डेली टाइम फ्रेम पे देखोगे तो आपका क्या बना है, हाई, हायर लो हायर हाई। अब अगली जो करेक्शन आ सकती है यहाँ पे, अगर एक आध दिन हॉल्ट पीरियड भी आ जाए तो मज़ेदार मज़ा आ जाएगा और काइंड ऑफ पुल बैक अभी देखने को मिल रहा है यहाँ पे। और जैसे ये रिजॉल्व होगा अगली रैली, तो अगर आपका डीप स्टॉप लॉस में देखूं तो 8.50, अगर ये करेक्शन यहाँ पे जो रिजॉल्व होती है उसको देखोगे तो ये आपका स्टॉप लॉस एंट्री एरिया इसके रिजोल्यूशन पे आपको वाह मज़ा आ गया। तो अब, अब आपके गोल, अब जो आपके गोल होंगे ना आने वाले गोल, वो उसी हिसाब से होंगे। अगर आप छोटी टाइम फ्रेम वाइज चल रहे हो, देखिए अभी मूविंग एवरेज से नियर स्टॉक ज़्यादा दूर तो है नहीं, तो यहाँ पे वीकली का थीसिस, डेली का थीसिस सब काम करेगा। फिलहाल आप देख सकते हो कि जब लास्ट यानी कि दिसंबर के अंदर बाइंग हुई थी, देखिए ये स्टार्टिंग क्या हुई थी, एक इसी तरीके की कैंडल से, फिर क्या आया था करेक्शन, यानी कि छोटी सी सेलिंग हुई थी। देखिए फिर उसके बाद देख रहे हो आप ये, ये है बिल्कुल नेग्लिजिबल वॉल्यूम के साथ। तो इसी तरीके से नेग्लिजिबल वॉल्यूम आपको आने वाले अगर दिन में देखने को मिल जाए तो मजा आ जाए। फिर होती है फिर से बाइंग, फिर आता बड़ा टावर, फिर खूब खरीदारी, फिर से होती है छोटी सी सेलिंग, देख रहे हो, फिर होती है और बड़ी बाइंग, फिर होती है और बड़ी बाइंग, और शेयर चला जाता है आसमान पे। जब आसमान पे चला जाएगा फिर आती है शांति, कई दिन शांति चलती है और फिर से एक्टिविटी होने लग रही है आज की डेट से। तो क्या कुछ, लेकिन मुझे, मुझे एक चीज़ की जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि अगर ये स्टॉक फिर से मोमेंटम एरिया में, हाई मोमेंटम एरिया 60 को पार कर ले डेली पे और फिर करेक्शन आ जाए तो मज़ा ही है, यानी कि कल की रैली। अब इसके हिसाब से अलग-अलग आपकी थीसिस बनती है, आप जिस हिसाब से इन्वेस्ट करना चाहते हो। देखिए क्योंकि लर्निंग इंपॉर्टेंट है। देखिए ये बहुत सारी बातें मैं आपके सामने करता हूँ, शायद ही शायद आपको अगर समझ में ना आए तो मैं आपको यही कहूँगा कि हमने जो लर्निंग सीरीज स्टार्ट कर रखी है ना उसको ज्वाइन कीजिए। वो ऐसा नहीं कि कोई बहुत ही लाखों करोड़ों रुपए का कोर्स है, जस्ट 59 की सीरीज ऐड कर रखी है और आप लोगों के फ़ायदे के लिए कर रखी है। उसको देखिए, समझिए, वो बहुत वो एक स्ट्रक्चर्ड वे में चीज़ें आपको बता रखी है कि कैसे इंपल्स होता है, कैसे करेक्शन होता है, किस तरीके से चीज़ें रिजॉल्व होती है और कैसे आप फ़ायदा ले सकते हो। थोड़ा सा मेहनत आपको करनी पड़ेगी, ज्वाइन बटन पर क्लिक करना पड़ेगा। देखिए अगर आप सीखना चाहते हो तो फिर इतनी मेहनत आप कर सकते हो। और फिलहाल वाइंड अप करता हूँ मैं इस वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर ले जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। Thank you, thank you for watching the video.